हेलो जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल naukari तक पे। आशा आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। और मैं सबसे पहले बता दूं, ये न्यूज बीएड वालों के लिए है जो भविष्य में बिहार में खासकर बीपीएससी के माध्यम से शिक्षक बनना चाहते हैं और बीएड का एग्जाम कल दे रहे हैं, उन सभी को हमारे तरफ से बेस्ट ऑफ लक है। लेकिन मैंने कुछ बातें लिखा है, चूंकि ये रात अंतिम है, आपका एग्जाम कल होना है, तो आप कहेंगे सर पास कैसे हो, कम से कम पास होने का ट्रिक बता दीजिए। बहुत लोग तो वीडियो देखना चालू कर दिए होंगे कि ओएमआर में सट्टा कैसे मारते हैं, है ना, कि जब नहीं बने तो गोला भगवान का नाम लेके लगा देना है, वो तो सभी करते हैं। फिलहाल आप इतना जान ले ऐसी कौन गलती ना करे, अगर आप घर से निकल चुके या नहीं निकले हैं तो क्या क्या साथ में लेके चले, वो तमाम बातें हम बताएंगे। आप यहाँ देख भी सकते हैं, ये देखिएगा मैंने लिखा है यहाँ देखिए, कल एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण टिप्स क्या होगी और सरकारी सीट के लिए क्या करना होगा, एग्जाम हॉल में क्या लेकर जाना है, सबसे अहम बिंदु। इस बार आपको मैं फिर बोल दूं स्टार्टिंग में ही, दो एडमिट कार्ड लेके जाना है, दो फोटो लेके जाना है और एक आधार कार्ड ओरिजिनल लेके जाना है। अब आपको वीडियो छोड़ के भागना है तो भाग सकते हैं, लेकिन अब भी कुछ चीजें बाकी है, आप बने रहिएगा तो हम बताएंगे। क्योंकि आप लोग फास्ट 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 बोलते हैं, ये नहीं ले जाओगे तो एग्जाम में नहीं बैठ पाओगे, ऐसा मैंने लिखा है तो कुछ सोच के लिखा होगा। ठीक है, आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आप जब एडमिट कार्ड डाउनलोडिंग करते हैं, ये देखिए एडमिट कार्ड है, ई एडमिट कार्ड, तीन पेज का आपका एडमिट कार्ड होगा, दो पेज का, तो आप दोनों पेज निकाल लीजिएगा प्लीज, और रंगीन में निकालिएगा, रंगीन में निकाल लीजिएगा। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। पहला ये आप देखिए, ये ये स्टूडेंट कॉपी लिखा हुआ है, तो एक कॉपी आपके पास ले जाना आपको, लेकिन वहां पे आपके पास ही रहेगा। और भविष्य के लिए भी स्टूडेंट कॉपी को रखिएगा। क्यों? जब आपका नामांकन होगा, जिस कॉलेज में आप अलॉटेड होंगे, एग्जाम के बाद पास होने के बाद मेरिट लिस्ट बनेगा, तो ये कॉपी मांगेगा, स्टूडेंट कॉपी। ठीक है, यहाँ देख लीजिए, अभ्यर्थी आवेदन पत्र में दिए गए फोटो के समान एवं आकार का अपना रंगीन फोटो चिपकाए। ये किसी बाबू का फोटो है तो सेम फोटो आप अपने पास दो रख लीजिएगा, और नहीं तो दोनों आप चिपका लीजिए, एक स्टूडेंट कॉपी में चिपका लीजिएगा सेम फोटो, और एक यहाँ देखिए नीचे आइए, और एक ये कॉपी है, यहाँ क्या लिखा हुआ है, एडमिट कार्ड है लेकिन ऑफिस कॉपी है, यानी दो एडमिट कार्ड ले जाइएगा, वहां पे ऑफिस कॉपी वाला ले लेगा, वो जमा कर लेगा, जो इन्विजिलेटर होता है, जो टीचर होगा वहां पे, और यहाँ भी सेम फोटो चिपका लीजिएगा। ठीक है, ये तो आप समझ गए, दो फोटो और दो एडमिट कार्ड, एक ऑफिस कॉपी एक वो, ठीक है, ये जमा हो जाएगा, ये रहेगा। और सबसे अहम बिंदु ये आपको हम बता दें, जो आप भाग जाइएगा इससे पहले आपको हम बता दें, यहाँ ध्यान दीजिएगा आप, ये देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, ये एग्जाम कब है भाई? 25 को, कल है। एग्जाम स्टार्ट कब से होगा? 11 से 1 बजे, ये तो सभी जानते हैं, लेकिन आप कोशिश कीजिएगा साढ़े दस बजे से पहले वहां पहुंच जाइए। साढ़े दस भी हम नहीं बोलेंगे, दस बजे तक पहुंच जाइए वहां पे। साढ़े दस बजे आपको गेट क्लोज हो जाएगा और एग्जाम हॉल में नहीं घुसने दिया जाएगा, चाहे आप कितना भी कूद फांग लीजिए या कुछ भी बोल लीजिए, वीडियो बना लीजिए। क्योंकि साफ लिखा हुआ है एंट्री गेट क्लोजिंग टाइम, यानी गेट आपका क्लोज साढ़े दस बजे, दस इकतीस भी नहीं, साढ़े दस। तो आप कोशिश कीजिए दस बजे से पहले पहुंचिए, ग्यारह बजे से आपका एग्जाम होगा और एक बजे खत्म हो जाएगा। बल्ले बल्ले कीजिए। इसके बाद आपको naukari तक बताता रहेगा, और कोई बात तो है नहीं, यही बातें हैं। चलिए, और रिपोर्टिंग टाइम यहाँ दिया हुआ है, रिपोर्टिंग टाइम इसका मतलब हुआ साढ़े आठ बजे, यानी ये बोला है कि वहां आप पहुंच जाइए। कोई पहुंचने वाला दूर से आएगा, अदर जिला से आएगा तो वो सात बजे पहुंच जाएगा। इसका मतलब नहीं, महत्व तो इसका, गेट कब बंद होगा, तो गेट साढ़े दस में बंद होगा, आपको दस बजे तक पहुंच जाना है, ठीक है। एक सौ बीस प्रश्न होंगे, एक सौ बीस मार्क्स होंगे, नो निगेटिव मार्किंग, भगवान का नाम लेकर सट्टा मार देना। चलिए अब अहम बिंदु लेते हैं, इसके कुछ पॉइंट। बहुत सारे प्रश्न हैं आपके मन में कि सर कौन सा पेन लेके जाएं, क्या लेके जाएं, जो पहली बार, क्योंकि बीएड का एग्जाम आप पहली बार ही दे गए होंगे, तो इसके बारे में भी आपको जान लेना चाहिए। चलिए दिखाई देगा, स्टार्ट करें। चलिए यहाँ देखिए पहला क्या लिखा हुआ है, केवल नीले या काले बॉल पेन से ही सही गोले का गहरे निशान से भरे, यानी काला। आपके पास लिंक का पेन होगा, सात रुपये का कीमत है, लिंक, लिंक ग्लाइसर ले लीजिएगा ब्लू या ब्लैक में, लेकिन कोशिश कीजिएगा ब्लैक में ही ले तो अच्छा होगा। और जब ओ एम आर होता है, देखिए वहां जो आप ये चार ऑप्शन रहेगा, इसमें आपको, इसमें आपको क्या करना है भैया, मान लीजिए कोई काला पेन लिया तो काला पेन से ऐसे कीजिएगा, मान लीजिए चार में से कोई एक सही है तो ऐसे कीजिएगा, यहाँ से स्टार्ट कीजिएगा, ऐसे ऐसे अच्छे से, ये हो गया ओ एम आर, ये सही है, ऐसा मत कीजिएगा। कुछ लोग आधा कर देंगे तो ये गलत है, कुछ लोग टिक मार देते हैं तो ये भी गलत है, कुछ लोग बीच में पॉइंट मार के भूल जाते हैं, सब गलत है, ये ओरिजिनल है। तो ब्लू या ब्लैक पेन हो गया। आगे बढ़ते हैं, दूसरा देखिए, समझ में आ रहा है ध्यान से, और ये अहम बिंदु है, कुछ गलतियां इसमें हो जाती है। दूसरा पॉइंट देखिए क्या बोल रहा है, सभी प्रश्न वस्तुनिष्ठ प्रकार के होंगे, प्रत्येक प्रश्न का एक ही उत्तर सही है, यानी 120 क्वेश्चन, सबके सामने चार ऑप्शन दिए रहेंगे, एक जवाब सही है, ठीक है। आगे बढ़िए, प्रत्येक प्रश्न पुस्तिका में दिए गए उसके क्रम के सामने संबंधित विकल्प को गहरा करके भरे, प्रत्येक प्रश्न के चार विकल्प होंगे, यानी चार ऑप्शन दिया रहेगा, जो सही होगा उसको बढ़िया से गोला लगा देना है। गोला कैसे लगाना फिर बोल दे, ये गोला हुआ तो साइड से लगाते हुए आगे बढ़िएगा, ऐसे ऐसे, ये देखिए अंदर तक आइएगा, बाहर से अंदर की तरफ आइएगा, ऐसे ऐसे, कोई दिक्कत देखिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए।
अब यहाँ देखिए क्या है, तीसरा पॉइंट हो गया। चौथा देखिए, दिए गए दिए हुए जगह पर वीक्षक की उपस्थिति में ही हस्ताक्षर करें। यानी आपके सामने जो टीचर होंगे, शिक्षक होंगे, उनके सामने जो आप दो एडमिट कार्ड ले जाएंगे उनके सामने ही सिग्नेचर करना है। अब भाई सिग्नेचर कैसा वो भी देख लीजिए। यहाँ देखिए ना भैया, मान लीजिए ये कॉपी आपका स्टूडेंट कॉपी है, दो ले गए, स्टूडेंट जो आपके पास रहेगा, फिर भी यहाँ साइन करना है। शंकर गुप्ता नाम है इसका, तो हिंदी में सेम टू सेम यहाँ करना है, सामने में अभी मत कीजिएगा, इंग्लिश में यहाँ यहाँ लिखा हुआ है signature of candidate in presence of invigilator, यानी शिक्षक के सामने में ऊपर, यानी इन दोनों में साइन करना है। हिंदी के सामने हिंदी, इंग्लिश के सामने इंग्लिश। ऐसा क्यों भाई? क्योंकि आपके जगह पे हो सकता है कोई दूसरा भी बैठ जाए, ऐसा धांधली होता है, इसीलिए। फिर आता है एक और कॉपी आपके सामने है, ये हो गया आपका ऑफिस कॉपी जमा हो जाएगा, तो यहाँ भी आप टीचर के सामने कर लीजिएगा, हिंदी के सामने हिंदी, इंग्लिश के सामने इंग्लिश, अच्छे से कीजिएगा। और फिर बोल दे ये जमा हो जाएगा ऑफिस कॉपी, स्टूडेंट कॉपी अपने पास रखना, नामांकन में काम आएगा। आगे बढ़ते हैं, चलिए दिखाई देगा भैया, आगे बढ़े, क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा। चलिए इसके बाद आते हैं, ये तो बताइए आपको परीक्षार्थी को अपने निर्धारित परीक्षा केंद्र पे क्या हो गया बाबू, कहाँ बढ़े, ये देखिए, हाँ यहाँ देखिए, परीक्षा केंद्र में मोबाइल कौन नहीं जानता, मोबाइल, स्मार्ट वॉच, ये सब मत जाइएगा, बेल्ट उल्ट पहन के मत जाइएगा प्लीज। यहाँ लिख भी दिया है, मोबाइल, स्मार्ट घड़ी, लैपटॉप, कैमरा, कैलकुलेटर आदि इलेक्ट्रॉनिक उपकरण लाना पूर्णित वर्जित है, बिल्कुल है। अगर अंगूठी उंगठी पहने हुए तो निकाल दीजिएगा, क्या दिक्कत है। हाँ, जो हमारी महिला साथी है अगर कान में पहनी हुई है, वैसे अलाउ तो नहीं होता है, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, अगर वैसा होगा तो वहाँ चिपका दिया जाएगा, एक टेप आता है आपके नाक पे, यहाँ चिपका दिया जाएगा। लेकिन जो हमारे बॉयज़ है, गर्ल, जो भी हमारे भाई हैं, वो बेल्ट बेल्ट घड़ी ये सब मत पहन के जाइएगा, ठीक है। कोशिश कीजिएगा सिंपल में जाए। अपने प्रवेश पत्र को सुरक्षित रख के नामांकन के समय इसकी मांग की जाएगी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मैंने बोला ना अभी दो लेके जाना है, ऑफिस कॉपी जमा हो जाएगा, स्टूडेंट कॉपी आप घर लेके चले आना और उसको घर में अच्छे से रखना, जब आपका मेरिट लिस्ट बनेगा, नाम आएगा तो वहां पे जमा ले लेगा, इसीलिए सुरक्षित रखे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसीलिए बोले हैं वीडियो में बने रहे। आगे देखिए, प्रश्न पुस्तिका तथा ओएमआर पर दिए गए निर्देशों को सावधानी पूर्वक पढ़े एवं उनका अनुपालन करें। जब आपको क्वेश्चन मिलेगा बुकलेट क्वेश्चन आंसर का, तो अच्छे से पढ़िएगा, समय रहता है, अगल बगल मत बात कीजिएगा, निगेटिव हो जाइएगा, वो बोलेगा हम उतना बनाए तो हम इतना बनाए, इससे बढ़िया ऊपर में क्या क्या दिया उसको पढ़ लीजिएगा। परीक्षार्थी को अपने निर्धारित परीक्षा केंद्र पे साढ़े आठ बजे तक उपस्थित हो जाना है। किसी भी परिस्थिति में साढ़े दस बजे के बाद परीक्षा हॉल में ध्यान से परीक्षा की प्रवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी, यानी साढ़े आठ बजे ऐसी छोड़िए, दस बजे तक पहुंच जाना लेटेस्ट।
अब देखिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, लगता है आप लोग भागने हैं तो भाग जाइए। प्रवेश पत्र यानी एडमिट कार्ड की दो प्रति डाउनलोड करना है, कार्यालय प्रति यानी ऑफिस कॉपी परीक्षा हॉल में वीक्षक को जमा करना अनिवार्य है। जो ऑफिस कॉपी बताए वो ले लेगा, एक आपके पास रहेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए भैया ये भी देख लीजिए। यदि यदि ई प्रवेश पत्र पर फोटो फोटो अंकित नहीं है तो परीक्षार्थी ई प्रवेश की दोनों प्रति पर अद्यतन रंगीन फोटो यथा स्थान पे चिपका कर ले जाएंगे। यानी कहने का मतलब हुआ, कभी कभी ऐसा होता है, यहाँ देखिए आप दो सेम फोटो ले जाना। कभी कभी क्या होता है कि एडमिट कार्ड पे फोटो ही यहाँ नहीं आया, इस केस में ये दिया जाता है, लेकिन फिर भी आप दो फोटो लेके जाना, बात खत्म, जो भी बोलेगा वहां कर देना, ठीक है। दो एडमिट कार्ड, दो फोटो। चलिए आगे बढ़े। अब यहाँ देखिए भैया, हाँ अब आते हैं ये अपनी पहचान के लिए आधार कार्ड अवश्य साथ लाएं, आधार कार्ड ले जाइएगा। परीक्षा अवधि ग्यारह से लेके एक बजे तक चालू होगा, कोई दिक्कत नहीं है। परीक्षा केंद्र पे किसी भी प्रकार के कदाचार में आपको पीटा भी जा सकता है और जेल भेजा जाएगा। अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र पे बायोमेट्रिक उपस्थिति दर्ज करना सुनिश्चित करेंगे, बिना बायोमेट्रिक उपस्थिति के अभ्यर्थी अनुपस्थित माने जाएंगे। यानी आधार कार्ड ले जा रहे हैं तो आप है कि नहीं, तो आधार कार्ड से लिया जाएगा। और अंत में आप यही कहेंगे, अंत में आपको एक सलाह दे देते हैं, अंत में आपको इतना हम बोल दे, ये सारी जितनी मैंने बातें बोला शायद आपको इसमें समझ भी आया होगा। और एक बात अंत में बोल दे कि आप जहां भी हो बेस्ट विशेष के साथ आप बढ़ते रहे, आपको बेस्ट ऑफ लक हम बोलते हैं naukari tak, ठीक है। लेकिन आप अंतिम समय में कुछ नहीं करें, आप जितना पढ़े हैं, आप अभी फिलहाल गाना सुनिए, हो सके तो रात में मंदिर चले जाना शाम में, ठीक है। एग्जाम तो एग्जाम ही होता है, एग्जाम को एग्जाम दे, देने मत जाना, समझना हम जा रहे हैं, ठीक है, जितना पढ़े बढ़िया है। 120 नंबर का एग्जाम होगा तो पहला बात 120 का 120 को छू के आना, पहले जितना बने उसको बना डालना, जो नहीं बने तो कोशिश कीजिएगा, ठीक है, जो नहीं बने तो आप 50-50 लेके चलिएगा। यानी मान लीजिए आप 70 प्रश्न बना दिए, बच गया कितना भाई 50। 50 प्रश्न में मेरा जो मानना है आप क्या कीजिएगा 50% यानी 50 में 25 क्वेश्चन में बी बी भी मार दीजिएगा और 25 प्रश्न में सी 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 मार देना, यानी 50-50 लेके चलना, ज्यादा बी और सी में से आपको मिल जाएगा। ये मेरा अनुभव रहा है। और देखिएगा तो 120 120 को छू के आना है। और जो भी आपको बोलेगा ओ एम आर में नाम, रोल नंबर जो भी है उसको कम से कम अच्छे से भरिएगा। पहले तो वही है, उसके बाद ना ओ एम आर भरिएगा। तो ओ एम आर सीट जो मिलेगा जिसमें आप आंसर कीजिएगा, तो हो सकता है वहां पे आपको रोल नंबर गोला करना हो या आपका नाम लिखना हो, तो ओ एम आर सीट होता है, ओ एम आर सीट यानी इसको बोलते हैं आंसर सीट। तो ओ एम आर सीट पे क्या कीजिएगा, अच्छे से पहले जो भी नाम होगा तो नाम, रोल नंबर तो अच्छे से घेरना होगा तो वो भी कर दीजिएगा। ये पहला काम। इसके बाद 120 प्रश्न बनाना है, 5 मिनट कम से कम इसी पर देना। इसके बाद आंसर, आंसर पर ध्यान देना। और कोई बात नहीं, बिंदास रहिए।
और हाँ, सरकारी सीट के लिए क्या करना होगा, एक चीज आपको हम बता दें, इस सीट के लिए आप इतना जान लें, 120 में से कम से कम 90 नंबर से आप ऊपर लाएं, 90 से ऊपर लाना होगा। लाने के लिए 60, 65, 42, 45 सभी लाते हैं, 90 से ऊपर लाएंगे तो 100% आपको सरकारी मिल जाएगा। और बीएड सभी करना चाहते हैं, क्यों नहीं चाहेंगे भाई, बिहार में शिक्षक की बहाली लगातार हो रहा है। तो आप, और एक बात और, आपके मन में अगर प्रश्न हो कि सर बीएड के बाद 1 टू 5 का शिक्षक कैसे बनते हैं या 6 टू 8 का कैसे बनते हैं, 9वीं 10वीं का कैसे बनते हैं, ये तमाम जानकारी अगर चाहिए तो हमको बोलिएगा, इस पर हम वीडियो ला देंगे। फिलहाल आप जो देख रहे हैं ये चैनल आपका, आपके खुद का चैनल है। इस चैनल पे बोलते हम हैं, लेकिन सपोर्ट आपका मिलता है तो ही बोलते हैं। तो naukari tak को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आपके पास कोई भी जानकारी सबसे पहले पहुंचे। सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज के वीडियो में इतना ही, वीडियो को यहीं एंड करते हैं। खुश रहिए, बेस्ट ऑफ लक कल के लिए। कल 10 बजे से पहले पहुंचिएगा, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।